Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे पंजाबी स्पेशल कढ़ी पकौड़े की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और आसानी से बना सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगी। ये पकौड़े की कढ़ी पे स्पेशल बहुत ही नरम पकौड़े कैसे बनाते हैं भी देख लीजिए। रेसिपी को आप भी परफेक्ट बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सकें। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। फर्स्ट पकोड़े बना लेंगे। इसके लिए एक मिक्सिंग बाउल ले लीजिए। इसमें दो मीडियम साइज कटे हुए प्याज ऐड कर लेंगे। ये प्याज इसी तरह छोटे पीस कट कर सकते हैं, लंबे लंबे कट करके भी डाल सकते हैं। और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता ऐड कर लेंगे। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। तीखे के हिसाब से हरी मिर्च एडजस्ट कर सकते हैं। एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। लाल मिर्च भी देख के डाल लीजिए। और एक कप जितना बेसन ऐड कर लेंगे। हाफ टी स्पून कसूरी मेथी, यह ऑप्शनल ही है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। वन बाई फोर्थ टी स्पून अजवाइन ऐड कर लेंगे। अजवाइन को हाथ से मसल के डाल लीजिए, इससे फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। अपने हिसाब से नमक को ऐड कर लीजिए। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। फर्स्ट बिल्कुल पानी नहीं डालना है। फर्स्ट ये अच्छे मिक्स होने तक इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर दीजिए। अब ऐड कर लेंगे इसमें आधा कप जितना दही। दही डालने के बाद एक बार मिक्स कर देंगे। ज़रूरत पड़ने पर ही पानी का यूज़ कर लेंगे। फिर पानी डाल देंगे तो बैटर पतला हो जाएगा, इसलिए फर्स्ट एक बार मिक्स कर दीजिए। ये पकोड़े के मिक्सचर में दही डाल के पकोड़े बनाने से पकोड़े बहुत ही नरम बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए दही डाल के, आपको ही पता चलेगा। अब ऐड कर देंगे एक पिंच बेकिंग सोडा और हाफ टी स्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। अदरक लहसुन पेस्ट डालने से फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। एक बार अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। अभी देखो अच्छा सा मिक्स हो गया है। थोड़ा ये मिक्सचर ये घट लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा पानी डाल दूंगी, एक टेबलस्पून जितना। देखो ज़्यादा नहीं डाल लीजिए, नहीं तो ये मिक्सचर पतला हो जाएगा तो पकोड़े सही से नहीं आएंगे। इसी तरह रहना है कंसिस्टेंसी। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद डीप फ्राई के लिए ऑयल ऐड कर लेंगे। अब ये ऑयल को मीडियम फ्लेम पे रख के गर्म होने देंगे। अब ये ऑयल अच्छा सा गर्म हो गया है। अब पकोड़े डाल लेंगे। जितने पैन में आते हैं उतने पकोड़े ऐड कर लेंगे। पकोड़े के साइज आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं मीडियम साइज में डाल रही हूँ। ये पकोड़े फिर कढ़ी में डालने के बाद इसकी साइज़ और थोड़ी बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैं मीडियम साइज़ में डाल रही हूँ। आप चाहे तो छोटे भी बना सकते हैं। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के पकोड़े अच्छे से कलर चेंज होने तक डीप फ्राई करके निकाल लेंगे।
गैस के फ्लेम को आप लो टू मीडियम ही रख लीजिए। हाई फ्लेम पे रखेंगे तो ये पकोड़े अंदर से कच्चे रहेंगे, ऊपर से तो कलर चेंज हो जाएंगे, इसलिए इस बात की ध्यान रख लीजिए। ये पलटते हुए पकौड़ों को अच्छा सा सारे साइड भी अच्छा सा कलर चेंज होने तक डीप फ्राई करके निकाल लेंगे। ये पकोड़े हल्का सा कलर चेंज हो गई हैं और थोड़ा कलर आने तक डीप फ्राई करके निकाल लेंगे। अभी देखो ये पकोड़े अच्छे सा कलर चेंज हो गई हैं। अब ये पकौड़ों को निकाल देंगे, एक टिश्यू पेपर में निकाल दीजिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जा सके। देखो कितना परफेक्ट है पकोड़े बने हुए हैं। इसी तरह हम सारे पकोड़ों को भी डीप फ्राई करके निकाल लेंगे। अभी सारे पकौड़ों को मैं डीप फ्राई करके निकाल दी थी। अब इस साइड में रख देंगे। अब अगला प्रोसेस देखेंगे। एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेके उसमें तीन से चार टेबलस्पून जितना बेसन ऐड कर लेंगे और एक कप जितना दही ऐड कर लेंगे। अभी अच्छे से मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। फर्स्ट पानी नहीं डाल लीजिए, बेसन और दही को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसी तरह हम करने से ये बेसन में लम्स नहीं रहेंगे। बिना लम्स के ही आपको एक बेसन का घोल बनाना है। अभी देखो अच्छे से मिक्स हो गया है, बिल्कुल इसमें गुठलियाँ नहीं है। अब ये पानी ऐड कर लेंगे दो कप जितना।
अभी देखो और एक कप जितना पानी ऐड कर देती हूँ। अभी अच्छा सा मिक्स करने के बाद ये बेसन और दही का घोल को साइड में रख देंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। अब एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद तीन से चार टेबलस्पून ऑयल ऐड कर लेंगे। ये जो मैं पकोड़े फ्राई करके रखे हुई है वही ऑयल को यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो फ्रेश ऑयल भी ले सकते हैं। ये ऑयल तो गर्म ही है। अब इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जितना राई, हाफ टी स्पून जितना ज़ीरा, वन बाई फोर्थ टी स्पून जितना मेथी दाना ऐड कर लेंगे। थोड़ा मेथी दाना ज़्यादा ही लगेगा इसे। अब एक तेज पत्ता ऐड कर लेंगे। कुछ सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के फ्राई कर लेंगे। अभी फ्राई करने के बाद दो मीडियम साइज कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे।
प्याज को इसी तरह लंबी लंबी कट करके डाल लीजिए। अब ये प्याज को हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा कलर चेंज होने की ज़रूरत नहीं है, ये लाइट पिंक कलर में आएगी तो बस उतना ही हम प्याज को फ्राई करना है। गैस के फ्लेम को हाई फ्लेम पे रख के ही फ्राई कर लीजिए चलाते हुए। अभी देखो प्याज हल्का सा कलर चेंज हो गई है। अब इसमें ऐड कर लेंगे सात से आठ कड़ी पत्ते। ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। और एक टीस्पून जितना अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर लेंगे। अब ये अदरक लहसुन पेस्ट हल्का सा कलर चेंज होने तक चलाते हुए फ्राई कर लेंगे।
अभी अदरक लहसुन पेस्ट भी कलर चेंज हो गया है। अब गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे कर दीजिए, क्योंकि अब मसाले डालना है। हाई फ्लेम पे रखेंगे तो गैस जल जाएंगे मसाले। इसमें एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर लेंगे, हाफ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, एक से डेढ़ टीस्पून जितना लाल मिर्ची पाउडर तीखे के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। एक बार ज़्यादा फ्राई करना नहीं है, मसाले नहीं तो जल जाएंगे। और गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे ही रख लीजिए, इस बात की ध्यान रख लीजिए। अब ऐड कर देंगे दही और बेसन का एक घोल को ऐड करके गैस के फ्लेम को अब हाई कर लीजिए और चलाते हुए अब ये कढ़ी को पकाएंगे। ये पकना स्टार्ट हो जाएगी, कढ़ी गाढ़ी होने लगेगी। एक उबाल आने तक चलाते हुए पका लीजिए, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे, इसलिए आप चलाते रहना है बीच बीच में। अभी देखो कढ़ी गाढ़ी होने लगी है। ये कढ़ी अच्छे से पकेगी तो तब और थोड़ा अच्छा सा कलर आ जाएगा। देखो अच्छा सा चलाते रहिए बीच बीच में। अभी देखो कढ़ी अच्छा सा पकने लगी है, कलर भी अच्छा सा चेंज हो गया है। अब इसमें पानी ऐड कर लेंगे, एक कप जितना पानी ऐड करके दोबारा से मिक्स करके और ये कढ़ी को दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अब ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब जैसा हम नमक खाते हैं वही हिसाब से नमक को ऐड कर लीजिए। वे मिक्स कर देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम करके अब एक कढ़ी को ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। ढक्कन सारा बंद नहीं करना है, हल्का सा खुला रख दीजिए। सारा ढक के पकाएंगी तो कुछ बार कढ़ी अच्छे से पके उबल के नीचे आ सकती है, इसलिए इस बात की ध्यान रख लीजिए। दो से तीन मिनट तक अच्छा सा कढ़ी पक चुकी है। देखो इसी तरह का स्ट्रक्चर रहना है। और ये कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी लग रही है क्योंकि पकोड़े की कढ़ी फर्स्ट थोड़ा पतली रहना है, क्योंकि पकोड़े डालने के बाद कढ़ी और गाढ़ी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी तो भी और थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए और थोड़ा पानी ऐड कर देती हूँ मैं। दोबारा से मिक्स कर देंगे और एक उबाले, उबाल आने तक पकाएंगे। अभी कढ़ी अच्छे से पकने लगी है। अभी जो हम डीप फ्राई करके रखे हुए पकौड़ों को ऐड कर लेंगे। एक बार अच्छे सा मिक्स कर लेंगे। अभी ढक के और दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के ये पकौड़े की कढ़ी को पकाएंगे। ये पकोड़े कढ़ी में अच्छे से पकेंगे तो कढ़ी को ऑब्जर्व कर लेंगे पकोड़े और पकोड़े का साइज भी बड़ा हो जाएगा। दो से तीन मिनट के लिए अच्छा सा ये kadi pakoda अच्छे से पक गया है। देखो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो इसकी कंसिस्टेंसी और गाढ़ी हो जाएगी। कढ़ी इसी तरह पतली ही रहना है। अभी नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी।
हाथ में मसल कर डाल लीजिए। ये ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, फ्लेवर अच्छा सा रहेगा इससे। और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता ऐड कर लेंगे, एक बार अच्छा सा मिक्स कर देंगे। एक बार चख के देख लीजिए, आपको नमक कम लगेगा तो और थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए। मुझे तो परफेक्ट है क्योंकि मैं थोड़ा नमक कम ही खाते हैं। कढ़ी पकोड़ा बन गया है। अब ये पैन को साइड में रख देंगे। तड़का डालने के लिए एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद दो से तीन टेबलस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। ये घी मेल्ट होने के बाद हाफ टी स्पून जितना ज़ीरा ऐड कर लेंगे और चाहे तो हाफ टी स्पून जितना राई भी ऐड कर सकते हैं, मैं तो नहीं ऐड करी थी। अब ये दो सूखे लाल मिर्च ऐड कर लेंगे। लो फ्लेम पे रख के हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद गैस को ऑफ कर देंगे। ऑफ करके हाफ टी स्पून जितना लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर लेंगे। अब ये लाल मिर्ची पाउडर ऐड करने के बाद एक बार मिक्स कर दीजिए। अब ये तड़के को कढ़ी पकोड़े में ऐड कर लेंगे। ये घी का तड़के से फ्लेवर बढ़िया रहेगा। आप घी का तड़का नहीं देना चाहे तो ऑयल से भी डाल सकते हैं, तो टेस्ट तो घी के तड़के से ही आएगा। बनके तैयार हो गई है पंजाबी टेस्टी कढ़ी पकोड़े की रेसिपी। देखें ना फ्रेंड्स, कितना आसानी से बना सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। कढ़ी पकोड़े को अपना नॉर्मल चावल के साथ और ज़ीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। कढ़ी ठंडी लगेगी तो टेस्ट और अच्छी लगती है। देखो ये कितना परफेक्ट कढ़ी पकोड़ा बन गया है। ये पकोड़े को मैं तोड़ के भी दिखा देती हूँ आपको। ये कढ़ी भी देखो कितना परफेक्ट बनी हुई है। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.